हेलो दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपका फिर से welcome करता हूं अपने यूट्यूब चैनल accounts haveli पर। दोस्तों आज का ये वीडियो बड़ा खास होने वाला है goodwill के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज ये हमारी goodwill की दूसरी क्लास है। पहली क्लास में हमने केवल आपसे goodwill के मीनिंग के बारे में बात की थी या फैक्टर कौन-कौन से होंगे जो goodwill को अफेक्ट करेंगे उनके बारे में डिस्कशन किया था और उसी में हमारी सारी क्लास निकल गई थी। और बस लास्ट में इतना बताया था कि कौन-कौन से मेथड्स होते हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जिनको हम goodwill की कैलकुलेशन के लिए यूज़ करते हैं। तो वहीं से आगे हम स्टार्ट करते हैं। साथ में दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप वीडियो लास्ट तक नहीं देखते हैं मेरे बच्चा तो आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से नहीं समझ पाएंगे, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप वीडियो को लास्ट तक देखें। लास्ट तक देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे। साथ में आप हमारी पिछली लेक्चर सीरीज़ को देखने के लिए आप देखेंगे जाकर चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट बनी हुई है। प्लेलिस्ट में इंडिविजुअल टॉपिक की प्लेलिस्ट भी हमने बना दी है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो सारी वीडियो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की प्लेलिस्ट भी वहाँ बनी हुई है और बेसिक ऑफ पार्टनरशिप की भी एक कंप्लीट प्लेलिस्ट है, तो आप वहाँ से जाकर भी आसानी से वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं मेथड ऑफ goodwill से। तो मैं आपसे बात कर रहा था लास्ट क्लास में मेथड्स ऑफ goodwill के बारे में कि हम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कितने मेथड्स पढ़ते हैं। Methods for valuation of goodwill means goodwill की वैल्यूएशन के लिए, goodwill की वैल्यूएशन के लिए हम किन किन मेथड्स का यूज़ करते हैं अपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। तो बेटा तीन मेथड मैंने आपसे लास्ट टाइम डिस्कस किए थे, फिर से उन्हीं मेथड्स को आपको एक बार बता देता हूँ। तीन मेथड्स होते हैं मेरे बच्चा। पहला होता है हमारा average profit method. एक कौन सा मेथड होता है मेरे बच्चा हमारा? Average profit method. और दूसरा मेरे बेटा होता है सुपर प्रॉफिट मेथड। और तीसरा मेथड जो हमारा होता है वो होता है कैपिटलाइजेशन मेथड। कौन सा मेथड? Capitalisation method. तो तीसरा मेथड होता है हमारा मेरे बच्चा कैपिटलाइजेशन मेथड। इनके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपसे। अभी मैं बात करूंगा सबसे पहले आपसे एवरेज मेथड की। तो मैं लिख लेता हूं यहाँ पर मेरे बच्चा कि अभी जो मैं आपसे डिस्कशन करूंगा वो मैं एवरेज मेथड पे डिस्कशन करूंगा। अब बेटा दो तरीके के एवरेज हमारे पास होते हैं। एक होता है हमारा simple average और एक दूसरा होता है हमारा weighted average. दो तरीके के एवरेज जनरली हम यूज़ करते हैं। प्रॉफिट, average profit की कैलकुलेशन में दो तरीके के हम एवरेज निकालते हैं। एक एवरेज को हम मेरे बच्चा बोलते हैं simple average और दूसरे एवरेज को मेरे बच्चा हम बोलते हैं weighted average. तो बात ये आती है कि कहाँ simple average लगाना चाहिए, कहाँ weighted average हमें लगा लेना चाहिए। तो इसके बारे में भी मैं आपसे डिस्कशन करूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं एवरेज मेथड से goodwill निकालने का जो हमारा एक बेसिक formula होता है वो formula लिख लेते हैं। Goodwill is equal to average profit into number of years purchase. Number of years purchase ऐसे करके हम निकाल लेते हैं goodwill. यानी कि in average method for the calculation of the goodwill we have the formula average profit into number of year purchase. Simple सा, बड़ा आसान सा, बड़ा आसान सा ये लड्डू formula है कि average profit into number of year purchase की जैसे ही हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एवरेज मेथड से goodwill निकल कर आ जाती है। लेकिन याद रखने वाली बात क्या है कि यहाँ पर एवरेज कौन सा लेना है, simple average लेना है या weighted average लेना है, या दोनों एवरेज में क्या डिफरेंस होता है। अब मैं इस पे आपसे डिस्कशन करने वाला हूं। पहले मैं क्वेश्चन कराता हूं एवरेज मेथड से, फिर मैं क्वेश्चन कराऊंगा weighted average method से। पेपर में सर किससे करना है? बेटा पेपर में मेंशन होगा आपको कि simple average से क्वेश्चन करना है या weighted average से क्वेश्चन करना है। अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो हम simple average से क्वेश्चन कर देते हैं, लेकिन एक नंबर में वो एक एमसीक्यू टेक्निकल क्वेश्चन पूछ लेता है कि कोई ऐसी सिचुएशन तो होगी कि अगर इस तरीके का ट्रेंड हमें दिखाई दे रहा हो तो simple average फॉलो कर लें, और इस तरीके का ट्रेंड हमें दिखाई दे रहा हो तो weighted average फॉलो कर लें। उसके बाद में भी मैं आपसे डिस्कशन करने वाला हूं। तो अभी मैं simple average से goodwill कैलकुलेट करके निकाल के आपको दिखाता हूं। चलो स्टार्ट करते हैं। फिर से लिख लेते हैं formula कि average profit, average मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आप पूरा लिखेंगे। average profit से goodwill हम किससे निकाल रहे हैं मेरे बच्चा? average profit से goodwill कैसे निकलती है, हम क्या करते हैं मेरे बेटा, हम average profit में इंटू कर देते हैं नंबर ऑफ ईयर्स परचेज की। क्या कर देते हैं मेरे बच्चा, हम इंटू कर देते हैं नंबर ऑफ ईयर परचेज की। ये जो हमारा average profit है ये दोनों हो सकते हैं, ये एवरेज हमारा सिंपल भी हो सकता है और ये एवरेज हमारा वेटेड भी हो सकता है। ठीक है, अभी मैं simple average की बात कर रहा हूं, तो मैं एक example ले लेता हूं और आपसे कहता हूं find out, find out goodwill.
from the following, और पूरा लिखता हूं, on the basis of, basis भी बता रहे हैं, on the basis of simple average profit method. ठीक है मेरे बच्चा, यानी कि वो कह रहा है goodwill निकालो इस इंफॉर्मेशन से, और कौन सा मेथड फॉलो करना है, simple average profit. आपको देता है, ऐसे दे देगा, ऐसे बोल सकता है कि ईयर वन में टेन थाउजेंड का प्रॉफिट है आपका, ईयर टू में ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट है आपका, और ईयर थ्री में इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन दी होगी थर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट है। ठीक है, और goodwill को वो बोलता है कि हमें वैल्यूड करना है, किस पे वैल्यू होगी, goodwill valued on the basis of two years of purchase. इस तरीके से सारी इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है। कहता है simple average profit method से क्वेश्चन करके दिखा दो हमें, तीन साल का हमें प्रॉफिट दे रखा है और कहता है दो साल का ईयर ऑफ परचेज है। ये देखो क्वेश्चन में नंबर ऑफ ईयर परचेज हमें चाहिए होता है, तो ये तो दो साल क्वेश्चन ने हमें दे रखे हैं, इसको तो उठाकर हम लिख देंगे। लेकिन लड़ाई इधर है कि जो हमने एवरेज प्रॉफिट लेना है वो सिंपल भी ले सकते हैं और वेटेड भी ले सकते हैं। तो क्वेश्चन मेरे बच्चा क्या डिमांड कर रहा है कि simple average profit से आपको करके दिखाना है। तो यानी कि हमें सीखना है पहले कि simple average profit कैसे निकलेगा सर। तो बेटा ध्यान दें, sum of profits divided by number of years ऐसे लिखेंगे। सम ऑफ प्रॉफिट्स मतलब जितने भी साल के प्रॉफिट दे रखे हैं उन सब का सम कर लेंगे, जैसे ten thousand plus twenty thousand plus thirty thousand, ये हो गया बेटा इन तीनों का सम, इसको सम बोल देते हैं। ये तीनों का सम कर लिया मैंने, दस हजार, बीस हजार और तीस हजार। यही तो फॉर्मूला बोल रहा है कि सिंपल एवरेज कैसे निकालोगे, सम कर लोगे प्रॉफिट का और उसको डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ ईयर से। तो ये मैंने सम कर लिया और अब मैं इसको डिवाइड करने जा रहा हूं नंबर ऑफ ईयर से। कितने नंबर ऑफ ईयर हैं देखो, year one, year two, year three, इनका सम नहीं करना, बस नंबर ऑफ ईयर लेना है कि कितने साल का प्रॉफिट है हमारे पास, तीन साल का, एक साल, दो साल और तीन साल। तो कितने नंबर ऑफ ईयर हो गए, तीन साल की डिटेल हमारे पास है, तो डिवाइडेड में तीन कर देंगे। मेरे बच्चा चार साल का प्रॉफिट होता तो चार साल के प्रॉफिट का सम करते, डिवाइडेड बाई फोर कर देते। सर पांच साल का प्रॉफिट का सम होता तो बेटा पांच साल का प्रॉफिट का सम ले लेते, डिवाइडेड बाई फाइव कर देते। सर दो साल के प्रॉफिट होते तो दो साल के प्रॉफिट का सम लेते, डिवाइडेड बाई टू कर देते। सर अगर प्रॉफिट की जगह लॉस होता तो कोई बात नहीं बेटा, जब कैलकुलेशन करते तो वो प्लस की जगह माइनस हो जाता, और डिवाइडेड बाई टू कर देते हैं। मान के चलो दो साल का प्रॉफिट है, एक साल प्रॉफिट एक साल लॉस, तो दोनों का सम करेंगे तो प्रॉफिट में से लॉस सब्सट्रैक्ट हो जाएगा। और डिवाइडेड बाई ये नहीं है कि प्रॉफिट होना, लॉस वाला ईयर कंसीडर नहीं करेंगे, कंसीडर करेंगे और दो से डिवाइड करेंगे। उसको नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं टेंशन मत लिया करो, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं लॉस को ही कंसीडर करने वाला हूं, तो आप ज़्यादा टेंशन मत लिया करो बेटा उस चीज़ की, वो मेरे ऊपर छोड़ दो। तो कितना आया, सिक्सटी थाउजेंड बटे थ्री, दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड। कितना आया बेटा, बीस हजार। यानी कि हमारा जो एवरेज प्रॉफिट था वो कितना आया, बीस हजार का आया। कितने का आया बेटा, बीस हजार का आया। तो goodwill कैसे निकलेगी, goodwill ने कहा था एवरेज प्रॉफिट जो कि है बीस हजार का, नंबर ऑफ ईयर परचेज जो है दो, तो कुल मिलाकर कितना आ गया, चालीस हजार का। क्या इतना लड्डू आने वाला है पेपर में ना, ये समझाने के लिए धीरे धीरे इसका लेवल बढ़ता रहेगा, धीरे धीरे ये तुम्हारी जिंदगी में आएगा, इसका लेवल बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो आप ये मत सोचो इतना ही लड्डू रहने वाला, धीरे धीरे चीजें बढ़ती रहेंगी। क्योंकि अभी हम फिर डिस्कस करेंगे कि सर जो क्वेश्चन में प्रॉफिट दे रखा है उसी प्रॉफिट को ले लेंगे या कुछ प्लस माइनस करोगे आप उसमें, उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे कि क्या जो पी एंड एल से प्रॉफिट आता है वही प्रॉफिट goodwill के पर्पज के लिए यूज होता है या कोई और सा प्रॉफिट goodwill के पर्पज के लिए यूज होता है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। बेटा एकदम ही सीख लोगे सब, एकदम ही खाना बनते ही गर्म खा जाओगे, मुंह जल जाएगा, थोड़ा ठंडा कर लें तो अभी ठंडा करें, फूंक मार रहे हैं तो फूंक मार के जब ठंडा हो जाएगा ना तो फलाना ढिमाका तब हम कर लेंगे, ठीक है मेरे बच्चा। चलो तो अब करते हैं example नंबर टू, उसमें लॉस को कवर कर लेते हैं। तो example टू ले लेते हैं मेरे बच्चा, example टू ऐसे ले लेते हैं, find out value of goodwill on the basis of three years of three years of simple average profit methods. Methods नहीं मेथड मेरे बच्चा। Find out value of goodwill on the basis of three years of simple average profit method, ठीक है। अब आपको देता है पहले साल का, पहले साल का प्रॉफिट मान लेते हैं बीस हजार का, और दूसरे साल का मान लेते हैं दस हजार का, या तो ऐसे ब्रैकेट में लिख देगा या ऐसे लॉस लिख देगा, ठीक है। और तीसरे साल का आपको दे रखा है कितना मान ले मेरे बच्चा, बताओ जल्दी से, अस्सी हज़ार हम ऐसे मान लेते ठीक है, इस तरीके से इंफॉर्मेशन दे रखी है। तीन साल के simple average profit के बेसिस पे करना है, basis of three years of simple average profit, और तीन साल का ही प्रॉफिट दे रखा है और तीन साल का ही नंबर ऑफ ईयर परचेज, ठीक है। तो कैसे करोगे आप? सबसे पहले काम क्या करोगे बताओ मेरे बच्चा। सर हम निकालेंगे एवरेज प्रॉफिट, कुछ नहीं बताया तो simple average ही ले लेंगे। Simple average निकालने के लिए क्या करते हैं, सम कर देते हैं। तो ये जो दस हज़ार है ये लॉस है, इसको ब्रैकेट में रख देंगे और ब्रैकेट में रखने का मतलब ही ये होगा सब्सट्रैक्ट कर देंगे। कितने नंबर ऑफ ईयर हो गए, तीन, तो अस्सी और दो ये वन लाख हो जाता है, टेन थाउजेंड माइनस हो जाएगा, तो कितना बचेगा मेरे बच्चा, नब्बे हज़ार बटे तीन, तो कितना आएगा बताओ जल्दी से मुझे, थर्टी थाउजेंड का आएगा हमारा एवरेज प्रॉफिट। तो goodwill क्या होने वाली है, goodwill कह रही थी एवरेज में कर देना नंबर ऑफ ईयर्स परचेज, वो भी हमने क्वेश्चन में तीन ही माना है, तो goodwill निकल के आ जाएगी मेरे बच्चा नब्बे हज़ार, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन या इसमें से कोई एक बेसिक इंफॉर्मेशन घुमा फिरा के क्वेश्चन में पेपर में आ जाती है। सेम क्वेश्चन पेपर में कैसे आ जाएगा जल्दी से देखो, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Example शॉर्ट में लिख लेता हूं मैं, goodwill निकालो on the basis of three years of purchase, ठीक है, और प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में दे रखे हैं, ध्यान दो प्रॉफिट दे रखे हैं। पहले साल सेम सेम रिपीट करता हूं, ध्यान देना, दस हज़ार क्रेडिट ऐसे लिखा हुआ है। दूसरे साल बेटा बी केयरफुल, ढंग से देखना मैं क्या बोल रहा हूँ, पाँच हज़ार डेबिट, और तीसरे साल क्वेश्चन बोल रहा है, जल्दी से देखो मैं क्या कह रहा हूँ, जल्दी से चेक करो, जल्दी से चेक करो मेरे बच्चा, कितना मान लें, फिफ्टी फाइव थाउजेंड क्रेडिट ऐसे मान लेते हैं कि इस तरीके से इंफॉर्मेशन हमें दी हुई है, दस हज़ार क्रेडिट, पाँच हज़ार डेबिट और पचपन हज़ार क्रेडिट। अब ये नहीं बताया, ऊपर वाले क्वेश्चन में तो उसने बता दिया था कि प्रॉफिट और ये लॉस और ये भी प्रॉफिट, क्योंकि जो चीज़ ब्रैकेट में हो गई नेगेटिव हो गई, इसका मतलब that means loss है, और बाकी ये हमारे क्या है, प्रॉफिट है। लेकिन सर यहाँ तो कुछ बोला ही नहीं, यहाँ तो उसने सिंबल यूज कर दिया, दस हज़ार क्रेडिट, पाँच हज़ार डेबिट, पचपन हज़ार क्रेडिट। तो मेरे बच्चा जानते तो हो, जब एसेट्स ज़्यादा होंगी जब एसेट साइड का टोटल ज़्यादा होगा, लाइबिलिटी साइड का टोटल कम होगा, तो वही बीच का डिफरेंस तो प्रॉफिट होगा हमारा। या ये कह लो जब इनकम वाली साइड ज़्यादा होगी, एक्सपेंसेस वाली साइड कम होगी, तो डिफरेंस क्या होगा, प्रॉफिट होगा। तो सर जब प्रॉफिट लाइबिलिटी, जो चीज़ लाइबिलिटी साइड लिखी गई होगी, लाइबिलिटी साइड मतलब क्रेडिट साइड लिखी गई होगी, इसका मतलब एसेट ज़्यादा रही होंगी, लाइबिलिटी कम रही होगी, क्योंकि बैलेंस करते हैं ना भाई। मैंने कहा एक लाख की एसेट्स, अस्सी हज़ार की लाइबिलिटी और प्रॉफिट आपको फाइंड आउट करना है, तो आप क्या बोलोगे, एक लाख की सर हमारे पास एसेट्स हैं, अस्सी हज़ार की लाइबिलिटी हैं, तो बाकी जो बीस हज़ार का डिफरेंस है वो प्रॉफिट हो गया। लाइबिलिटी में मैं दोनों मान रहा हूँ, मैं यहाँ डिस्क्लेमर देके आपको बता रहा हूँ, लाइबिलिटी में मैं दोनों मान रहा हूँ, लाइबिलिटी में मैं मान के चल रहा हूँ कैपिटल प्लस लाइबिलिटी बोथ, क्योंकि मुझे बार बार ना बोलना पड़े। तो डिफरेंस क्या आ गया मेरे बच्चा, प्रॉफिट का आ गया। इसमें सिंपल सी बेसिक चीज मैं बताना ये चाहता हूं कि अगर डिफरेंस लाइबिलिटी साइड होता है that means asset side ज़्यादा, एसेट साइड ज़्यादा तो प्रॉफिट ही होता है हमेशा। अपोजिट लाइबिलिटी साइड ज़्यादा हो गई, क्या है, आपकी एसेट साइड कम पड़ गई तो बेटा क्या होगा, लॉस हो जाएगा फिर, ठीक है। तो यानी कि रट भी सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, रट भी सकते हैं कि अगर प्रॉफिट का क्रेडिट बैलेंस दिखा रहा है तो इसका मतलब वो प्रॉफिट है, और अगर प्रॉफिट का डेबिट बैलेंस दिखा रहा है तो इसका मतलब वो लॉस है। ऐसा पेपर में एक दो बार क्वेश्चन सीबीएसई दे चुका है और बात बच्चा गच्चा खा जाता है, क्योंकि वो प्रॉफिट लॉस तो याद रख लेता है कि भाई नेगेटिव में दे रखा है तो लॉस है, या लॉस लिखा हुआ है तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन सिंबल में वो फंस जाता है मेरे बच्चा। तो सिंबल में याद रखना, अगर प्रॉफिट के सामने डेबिट लिखा हुआ that means loss है, प्रॉफिट के सामने क्रेडिट लिखा हुआ that means profit है। तो ये बेसिक छोटी छोटी बातें हैं जो परेशान कर देती हैं। तो जल्दी से मुझे इस क्वेश्चन को करके बताओ, एवरेज प्रॉफिट कितना आने वाला है हमारा, दस हज़ार प्लस, सर आप प्लस क्यों रखते हो, क्योंकि मैं ब्रैकेट में माइनस ले लेता हूँ ना। मैं आप ऐसे भी कर सकते हो दस हज़ार माइनस पाँच हज़ार प्लस पचपन हज़ार, कोई इश्यू नहीं है। मैं प्लस लगा के ये ब्रैकेट लगा देता हूँ, मैं उसको माइनस कंसीडर करता हूँ, आप भी कर सकते हो मेरी तरह। तो कितना हुआ बेटा, ये पचास, ये साठ हुआ। कैलकुलेशन मिस्टेक में माफ़ करना मुझे, वैसे होगी नहीं, अगर हो जाती है तो माफ़ करना। तो बताओ जल्दी से मेरे बच्चा goodwill कितनी आई, बीस हज़ार इंटू तीन कितना आया, साठ हज़ार। बात समझ में आई? यहाँ पर मैंने क्या लॉजिक समझाने का प्रयास किया, अपन ने क्या समझाया आप लोगों को, क्या समझा रहे हैं हम? हम ये समझा रहे हैं कि हमने ये भी याद रखना है कि वो डेबिट क्रेडिट भी यूज़ करे तो भी हम क्वेश्चन निकाल दें तो भी हम पे फर्क ना पड़े। Is that clear मेरे बच्चा, मैं क्या कह रहा हूँ? आप पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए इन सारी बातों का, आप अच्छे से उन बातों को कंसीडर करके चलोगे, अच्छे से उन बातों को पकड़ के चलोगे। Is that clear?
समझ में आया? लॉस वाला ईयर भी कंसीडर करते हैं, प्रॉफिट के बीच में लॉस आएगा तो वो जब सम करते हैं तो उसको माइनस कर देते हैं। किसी साल का प्रॉफिट जीरो दे रखा होगा तो उस साल को भी कंसीडर करेंगे। जैसे मान के चलो दे रखा है पहले साल प्रॉफिट जीरो, दूसरे साल प्रॉफिट दस हज़ार, तीसरे साल प्रॉफिट फिर से दस हज़ार, तो सम आएगा हमारा बीस हज़ार। और जो आपके नंबर ऑफ ईयर्स आएंगे वो मेरे बच्चा तीन आएंगे। ये नहीं है कि जीरो आया तो उसको नंबर ऑफ ईयर में कंसीडर नहीं करेंगे, करेंगे हम, करेंगे उसको कंसीडर, तीन ईयर आएंगे, ठीक है। नंबर ऑफ ईयर में तीन लिखेंगे मेरे बच्चा, ठीक है मेरे बेटा, कोई इशू नहीं होगा, बड़ा आसान सा मज़े वाली चीज़ है। आगे बढ़ाते हैं, आगे क्या बात करने वाले हो सर आप हमसे? मेरे बच्चा, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों बहनों, मैं आपसे बात करने वाला हूँ weighted average method के बारे में। आज हम weighted average method को पढ़ेंगे। अभी तक हमने simple average method पढ़ा है मेरे भाइयों बहनों, अब हम क्या पढ़ेंगे? Weighted average method पढ़ेंगे। आप जरूर पढ़ा करें, नहीं पढ़ेंगे तो आपके सामने मुसीबतें आ जाएंगी। इस तरीके से इसको समझने का प्रयास करें। तो बेटा weighted average में हम क्या करने वाले हैं उसको लेकर अब मैं आपको <laughs> बताने जा रहा हूँ। जल्दी से चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है बच्चा, weighted average. तो weighted average method में क्या करते हैं हम बेटा? पहली चीज हम क्या करते हैं मेरे बेटा, हम कैलकुलेट करते हैं weighted average profit in place of average profit. अभी तक आप average profit निकालते थे, average profit मतलब simple average profit. अब हमें क्या करना है, weighted average profit निकालना है। ठीक है, कैसे निकालेंगे ध्यान से देखिए ये वाला example मेरा, और इस example से आप समझ जाएंगे कि किस तरीके से हमें करना है। मान के चलिए कि goodwill हमें वैल्यूड करनी है, शॉर्ट में लिख रहा हूं बेटा, टू इयर्स ऑफ परचेज के बेसिस पे। किस बेसिस पे करनी है मेरे बच्चा? टू इयर्स ऑफ परचेज पे आपको goodwill निकालनी है। क्वेश्चन में आपको प्रॉफिट्स दे रखे हैं, पहले साल का बी, बी केयरफुल बेटा, पहले साल का बीस हज़ार, दूसरे साल का तीस हज़ार और मेरे बच्चा तीसरे साल का इस तरीके से ले लेते हैं तीस हज़ार। इस तरीके से क्वेश्चन ने आपको क्या दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है और कह रहा है टू इयर्स ऑफ परचेज पे वैल्यूड कीजिए goodwill weighted average method से। goodwill आपको निकालनी है, किससे निकालनी है? From वेटेड एच है ये average method. ठीक है मेरे बच्चा, weighted average method से आपको goodwill निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले हम निकालेंगे weighted average प्रॉफिट। क्या निकालेंगे हम सबसे पहले? Weighted average profit. कैसे निकालेंगे, ध्यान दो बेटा। पहले हम ईयर लिख लेंगे, ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री। उसके बाद हम ईयर लिखने के बाद में, यानी कि पहले हमने ईयर लिख लिया, ईयर लिखने के बाद में हम बेटा लिख लेंगे क्वेश्चन में जो अमाउंट ऑफ प्रॉफिट दे रखी है वो लिख लेंगे। पहले साल का बीस हज़ार, दूसरे साल का तीस हज़ार और तीसरे साल का भी तीस हज़ार। ठीक है, पहले हमने क्या लिखा, ईयर लिखा, फिर हमने क्या लिखा, अमाउंट लिखा, फिर हम दे देंगे बेटा इनको वेट। हमें क्या देना पड़ेगा, एक वेट देना पड़ेगा। ध्यान देना, वेट देंगे हम वन टू थ्री, मतलब पहले साल को एक वेट दे दिया, दूसरे साल को दो वेट दिया, तीसरे साल को तीन वेट दिया। जरूरी नहीं है वन टू थ्री, ऐसे भी हो सकता है 2001, 2002 और 2003। तो 2001 को एक वेट देना है, 2002 को दो वेट देना है, 2003 को तीन वेट देना है। इसलिए नहीं इनके पीछे वन टू थ्री आ रहा है, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन भी हो सकता है मेरे बच्चा, कुछ भी हो सकता है, नाइनटी ट्वेंटी ट्वेंटी वन भी हो सकता है। पहले वाले प्रॉफिट को एक वेट मार्क करना है, दूसरे वाले प्रॉफिट को टू वेट मार्क करना है, तीसरे वाले प्रॉफिट को थ्री वेट मार्क करना है। और क्वेश्चन में अगर वेट मेंशन कर रखे हैं तो वो वेट ले लेंगे। कभी कभी क्या करता है, जैसे वन टू थ्री मैंने लिया, ये क्वेश्चन में गिवन होता है, क्वेश्चन में बोलता है फोर फाइव सिक्स लेना, पहले साल का चार, दूसरे का पाँच, तीसरे का छः, तो मैं यहाँ फोर फाइव सिक्स ले लूंगा मेरे बच्चा। या तो क्वेश्चन मुझे बता देगा कितना वेट लेना, तो मैं वही ले लूंगा, फिर मैं बहस क्यों करूंगा सीबीएसई के पेपर से, फिर मैंने जो दिया एग्जाम में वो ले लिया, अदरवाइज मैं वन टू थ्री मार्क करूंगा। ठीक है मेरे बच्चा, पहले ईयर लिखा मैंने, फिर मैंने अमाउंट लिखा, फिर मैंने बेटा उनका वेट निकाल दिया। वेट निकालने के बाद बेटा मैं कर दूंगा इनका टोटल। टोटल कैसे होगा, अमाउंट और वेट की इनटू कर दूंगा, यानी कि इस वाले कॉलम और इस वाले कॉलम की मैं मल्टीप्लिकेशन कर दूंगा। तो two twenty thousand into one is equal to twenty thousand, thirty thousand into two is equal to sixty thousand, thirty thousand into three is equal to ninety thousand. फिर क्या कर लेंगे, फिर इसका देख लेंगे टोटल कितना वेट आने वाला है, अमाउंट इंटू वेट करने के बाद में चेक कर लेंगे कितना आएगा। तो ये आएगा वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे सर, वेट का टोटल कर लेंगे थ्री टू फाइव और वन सिक्स। फिर से एक बार बताता हूँ, ईयर नोट डाउन करेंगे, फिर अमाउंट नोट डाउन करेंगे, फिर वेट देंगे वन टू थ्री, उसके बाद क्या करेंगे, अमाउंट इंटू वेट की मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टीप्लाई करके जो इंडिविजुअल आया है उसका भी सम कर लेंगे और वेट का भी सम कर लेंगे। अब क्या होगा ध्यान देना, फिर निकलेगा मेरा weighted average is equal to जो मेरा टोटल आया था उसको मैं डिवाइड कर दूंगा वेट से। टोटल आया है मेरा वन लाख सेवेंटी थाउजेंड और मेरा वेट आया है सिक्स। टोटल आया है मेरा कितना, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड और वेट मेरा कितना आया मेरे बच्चा, सिक्स वेट आया है। इसको डिवाइड करके जो निकलेगा वो निकलेगा मेरा weighted average प्रॉफिट। ठीक है मेरे बच्चा, तो डिवाइड करने के बाद मैंने डिवाइड कर दिया तो कितना आया twenty eight thousand three hundred thirty three. फिर मैं क्या निकाल दूंगा, इसकी goodwill निकाल दूंगा, अप्रोक्सी में आ रहा है, इंटू टू कर दूंगा मेरे बच्चा। जल्दी से मुझे करके बताओ, इंटू टू करके बताओ कि जल्दी से मुझे करके बताओ मेरे बेटा, इंटू करके बताओ कितना आया, फाइव सिक्स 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 और एक बढ़ा देते हैं, सेवन अप्रोक्स में ले लेते हैं। तो ये निकल के आई मेरी goodwill मेरे बच्चा। क्या निकल के आई मेरी goodwill निकल के आई, किससे, weighted average method से। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहां बता रहा हूं जो ध्यान रखेंगे। जनरली होता क्या है, मैंने क्वेश्चन में यहां आपको दिया है वन टू थ्री, मैं इसको ऐसे कर देता हूं two thousand one, two thousand two, ठीक है, और इसको कर देता हूं बेटा टू थाउजेंड थ्री। मान के चलो इस तरीके से मुझे इंफॉर्मेशन गिवन है। इजीली पहले टू थाउजेंड वन दे रखा है, फिर टू थाउजेंड टू दे रखा है और फिर टू थाउजेंड थ्री दे रखा है। मैंने उसको इजीली वेट कर दिया। पेपर में मेरे बच्चा कभी-कभी क्या होता है, क्वेश्चन जानबूझ के जो हमें देता है वो ऐसे देता है, ऐसे मान के चलो कि टू थाउजेंड थ्री का मैं लास्ट वाला ही क्वेश्चन उठा लेता हूँ, लास्ट वाले क्वेश्चन में एडिट कर लेता हूँ ताकि आपको और हमें सहूलियत रहे। किधर गया ये रहा, ऐसे बोलेगा कि टू थाउजेंड थ्री का थर्टी थाउजेंड प्रॉफिट, टू थाउजेंड टू का थर्टी थाउजेंड प्रॉफिट और टू थाउजेंड वन का ए, कितना था मेरे बच्चा, ट्वेंटी थाउजेंड प्रॉफिट। ये दे-, ऐसे दे देगा और आपसे कहेगा कि weighted average से goodwill आप निकाल के दिखाओ। पूरा क्वेश्चन देगा, पूरा डिक्टेट करके लिखा हुआ होगा, पूरा लंबा चौड़ा भाषण स्टेटमेंट होगी on the basis of two years purchase. मैंने सेम, मैंने सेम क्वेश्चन लिया, सेम क्वेश्चन लिया है, जो क्वेश्चन पहले था वही क्वेश्चन सेम लिया, बस ईयर ऊपर नीचे कर दिए। पहले टू थाउजेंड थ्री ले लिया, फिर टू थाउजेंड टू ले लिया, फिर टू थाउजेंड वन ले लिया। मेरे बच्चा, मेरा भोला भाला बच्चा क्या करेगा, अरे सर ने बताया था पहले ईयर लिखेंगे टू थाउजेंड थ्री, टू थाउजेंड टू, टू थाउजेंड वन, फिर प्रॉफिट लिखेंगे थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, फिर सर ने कहा था वेट दे देंगे, ये ईयर हो गया, ये प्रॉफिट हो गया, ये वेट दे देंगे, रैंक वन टू थ्री। बेटा गलत हो गया। जैसे ही आपने ये दिया आपका सारा क्वेश्चन गलत हो गया, आपने गलत रैंक दे दिया। मैंने कहा था पहले साल को पहला रैंक, दूसरे साल को दूसरा रैंक और तीसरे साल को तीसरा रैंक।
तो यानी कि हमें रैंक कैसे देना था, हमें करेक्ट रैंक देना था थ्री टू वन। क्या देना था? थ्री टू वन। और मैं कहता हूं इस लपड़े में भी मत पड़िए, इस लपड़े में भी मत पड़िए। जब आप टेबल बनाएं तो आप डिसेंडिंग असेंडिंग ऑर्डर को फॉलो करते हैं ना, डिसेंडिंग असेंडिंग ऑर्डर, तो आप उन ऑर्डर में से एक ऑर्डर को ले लें, ठीक है। मैं कहूंगा कम से ज्यादा वाला लें, ज्यादा से कम वाला बिल्कुल ना लें। तो मैं पहले ऑटोमेटिकली क्वेश्चन ने सबसे बाद में दिया हुआ है, मैं सबसे पहले लिखूंगा, फिर मैं उसके बाद उससे ज़्यादा वाला लिखूंगा, फिर मैं उसके बाद लेटेस्ट वाला लिखूंगा, फिर मैं इनके प्रॉफिट ऐसे ही, उसके सामने वाला प्रॉफिट कभी बच्चा ऐसा करता है कि इसको तो सीक्वेंस में कर देता फिर प्रॉफिट को उल्टा कर देता ना, जो 2001 के सामने प्रॉफिट था वही जो 2000 के सामने है, वही जो 3 के सामने है वही, और फिर क्या दे देंगे इनकी वेट वन टू थ्री, और बन गया बिल्कुल। देखो क्वेश्चन वही था, क्वेश्चन वही था जो पिछले वाले में हमने लिया था, बस हमने ये सीक्वेंस चेंज कर दिया, गलत हो गया। तो कितना आ रहा था यहाँ एक लाख सत्तर हजार, टोटल कितना आ रहा था छः, weighted average कितना निकल के आना था एक सत्तर बटे छः, twenty eight thousand three three three. तो goodwill कितनी आ रही थी, वही सेम सब आंसर वही आ रहा है, लेकिन पेपर में आप इसको गलत करके आ जाते मेरे बच्चा। गलत क्यों कर देते हम भैया, गलत क्यों कर देते हम सर? क्योंकि अगर हम इस बात को ध्यान में नहीं रखते तो मेरे बच्चा ये डेंजर बन जाता है पॉइंट। इस बात को बहुत संभल के चलेंगे कि हम क्या करेंगे, कम से ज़्यादा वाले की तरफ पहले ही अरेंज कर लेंगे, वरना गलत हो जाएगा। अगर आपने उल्टा कर दिया कि लेटेस्ट वाले को एक रैंक दे दिया, देन टू देन थ्री, गलत हो जाएगा। लास्ट वाले को मतलब जो सबसे प्रीवियस टू प्रीवियस, जो सबसे पहला साल हमें, जो सबसे छोटा कम वाला साल दे रखा है, उसको पहला रैंक देंगे, फिर दूसरा देंगे, तीसरा देंगे। अब सबसे महत्वपूर्ण बात, सबसे महत्वपूर्ण बात कि कौन सा बढ़िया है, weighted average अच्छा है या simple average अच्छा है, इनमें से इंडस्ट्री के हिसाब से कौन सा अच्छा है? बेटा एक्यूरेट तो ये है, एक्यूरेट तो ये है, ये ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है। simple average ज़्यादा एक्यूरेट नहीं माना जाता, weighted average ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट वाला और ज़्यादा परफेक्ट माना जाता है। ठीक है मेरे बच्चा। अरे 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 यू आर उल्टा हो गया, उल्टा हो गया। एक्यूरेट, ज़्यादा एक्यूरेट ये माना जाता है, ये ज़्यादा एक्यूरेट नहीं माना जाता। तो हमें क्या करना है बेटा? पहली चीज, अगर क्वेश्चन साइलेंट है, साइलेंट है क्वेश्चन, तो आप पेपर में simple average ही फॉलो करेंगे। पहली चीज अपने दिमाग में ये रख लो, क्वेश्चन साइलेंट है तो वही फॉलो करेंगे।
दूसरी चीज जो आपको अगर weighted average आप फॉलो करते हैं, क्वेश्चन ने कहा है weighted average लेना है, तो weighted average में जो आप रैंक देंगे वन टू थ्री फोर ऐसे देंगे, और लोअर टू हायर कैसे देंगे, लोअर टू हायर के सीक्वेंस में रैंक देंगे। तीसरी सबसे बड़ी बात, रैंक कैसे देनी है, लोअर टू हायर। क्वेश्चन अगर बोलता है weighted average फॉलो करना है देन, लेकिन एमसीक्यू के हिसाब से आपसे पेपर में एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या वेरी शॉर्ट क्वेश्चन वीएसक्यू, इनको हॉट क्वेश्चन भी बोलते हैं, ये गरम क्वेश्चन होते हैं, मतलब ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। हॉट हाईली ऑर्डर थिंकिंग, गरम वाला हॉट नहीं, हाईली ऑर्डर थिंकिंग जो ज़्यादा अच्छे से सोचना है मेरे बच्चा। तो इसमें क्या करना है हमें, इसमें कभी-कभी पेपर में पूछ लेता है एमसीक्यू बना के कि बताओ इस सिचुएशन में कौन सा फॉलो करें, weighted average फॉलो करें या simple average फॉलो करें। ध्यान देना बेटा, अगर प्रॉफिट के ट्रेंड ऐसे दे रखे हों बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, ऐसा प्रॉफिट दे रखा है, तो ऐसे ट्रेंड को बोला जाता है इंक्रीजिंग ट्रेंड। कैसे ट्रेंड है ये? इंक्रीजिंग ट्रेंड, बढ़ते हुए ट्रेंड, तो हमें weighted average फॉलो करना चाहिए। या ऐसे कह लो, ऐसे दे रखा है, ऐसे दे रखा है कि कैसे ट्रेंड है, क्लियरली डिक्रीजिंग ट्रेंड, तो भी हमें weighted average फॉलो करना चाहिए। मींस अगर प्रॉफिट के ट्रेंड शार्पली इंक्रीजेज और डिक्रीजेज वाले हैं, मतलब या तो रेगुलर बढ़ रहे हैं या रेगुलर घट रहे हैं, तो आपको एक्यूरेट प्रॉफिट के एक्यूरेट goodwill निकालनी है, तो मेरे बच्चा हमने weighted average फॉलो करना चाहिए। Otherwise, otherwise you have to follow simple average method for the valuation of goodwill. अगर ट्रेंड क्लियर नहीं है, मतलब ऐसे ऐसे हैं, पहले दस हजार, फिर हो गया पाँच हजार, फिर हो गया पचास हजार, तो हम क्या कर लें, फिर हम weighted average की जगह क्या कर सकते हैं, simple average भी फॉलो कर सकते हैं। अगर हमारे ट्रेंड क्लियर नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं मेरे बच्चा, अगर ट्रेंड क्लियर नहीं है तो फिर हमें simple average फॉलो कर लेना चाहिए। तो सिंपल सी एक बात हम याद रख के चलेंगे यहाँ, क्या बात याद रख के चलेंगे हम, लिखो जल्दी से कि अगर हमारे पास क्लियर ट्रेंड है, कैसे ट्रेंड है, बिल्कुल हमारे पास क्लियर ट्रेंड ऑफ प्रॉफिट है, क्लियर ट्रेंड है प्रॉफिट का, तो weighted average हम देंगे। ट्रेंड बिल्कुल क्लियर है प्रॉफिट का तो हम weighted average देंगे। अगर क्लियर नहीं है not clear trend तो फिर हम simple average, यानी कि हमारे पास ट्रेंड क्लियर है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के हिसाब से हम क्लियरली जानते हैं कि प्रॉफिट का वेट इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग के हिसाब से रहने वाला, मतलब बढ़ने वाला है, आगे बढ़ता ही रहेगा या घटेगा। रेगुलर ट्रेंड हम जानते हैं, क्लियर ट्रेंड है हमारी आंखों के सामने, तो इट्स बेटर कि हम weighted average के साथ गो थ्रू करें। अगर ट्रेंड क्लियर नहीं है हमारा तो फिर हम simple average से भी जा सकते हैं, लेकिन अच्छा जो माना जाता है वो weighted average माना जाता है। एक लाइन में समझने के लिए कि weighted average और simple average में क्या अंतर है मेरे बच्चा, सिंपल सी बात है, एक पार्टी में बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए, इंजीनियर साहब, डॉक्टर साहब और सीए साहब, बेटा उन तीनों को मिल रही है बराबर इंपॉर्टेंस, उन तीनों को मिल रही है बराबर इंपॉर्टेंस। तो ऐसे केस को बोलते हैं simple average. मतलब चाहे कम प्रॉफिट हो किसी साल, चाहे ज़्यादा प्रॉफिट हो, बराबर की इंपॉर्टेंस दी जा रही है, कम ज़्यादा का भेदभाव ना रखते हुए साथ में उसको जोड़कर नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड कर रहे हैं। मतलब किसी साल का प्रॉफिट कम है तो भी फर्क नहीं पड़ रहा, ज़्यादा है तो भी फर्क नहीं पड़ रहा। प्रॉफिट था थ्री टू वन, हमने तीन को भी साथ रखा, दो को भी रखा, एक को भी रखा, डिवाइडेड बाय तीन कर दिया, तो इसको बोलते हैं simple average. Weighted average आदमी को उसकी क्वालिटी के हिसाब से इज्जत मिलेगी। सीए साहब ज़्यादा इज्जत दी जाएगी, उनका वेट ज़्यादा है, भारी भरकम है, मेरी तरह है साहब, तो अगर वो भारी हैं तो उनको ज़्यादा वेट है तो ज़्यादा वेट देंगे, और अकॉर्डिंगली अगर कम वेट है तो कम वेट दिया जाएगा, और, और लेस अप्रोप्रिएट है तो और कम वेट दिया जाएगा। इसलिए weighted average ज़्यादा अप्रोप्रिएट माना जाता है, जो ज़्यादा लायक है उसको ज़्यादा वेट मिले, जो कम लायक है उसको कम वेट मिले, जबकि simple average में सबको सिंपल वेट मिला था। ठीक है, तो समझ में आया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो मोर अप्रोप्रिएट आंसर के लिए या मोर अप्रोप्रिएट क्वेश्चन goodwill की वैल्यूएशन के लिए इट्स बेटर कि weighted average को फॉलो करें, या सिंपली याद रख सकते हैं ट्रेंड बहुत क्लियर है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ट्रेंड हमारा क्लियर है तो weighted average लगाएं, क्लियर नहीं है साहब तो simple average लगाएं। कैसी लगी आपको आ, हमारी ये आज की वीडियो, ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं, साथ में अपने सजेशन हमें देते रहें, या किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं वो भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine five double five eight five one zero seven one. कोई भी लेक्चर सीरीज आप हमसे खरीदने के लिए हमसे जुड़ सकते हैं। आप प्ले स्टोर पे जाके हमारी application smart classes the learning app download कर सकते हैं, वहाँ से फ्री का स्टडी मटेरियल भी हमने प्रोवाइड किया हुआ वो ले सकते हैं, या अपनी नीड के हिसाब से बहुत सारे कोर्सेज वहाँ पर हैं, वो कोर्स भी आप परचेज कर सकते हैं। तब तक के लिए उम्मीद करते हैं आप पढ़ते रहेंगे, रिवाइज करते रहेंगे, घर पर रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, भारत माता की जय।